छत्तीसगढ़ के जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने cg bsc nursing का एग्ज़ाम फॉर्म फिल किया, आप लोगों का काउंसलिंग जो है एक से सात दिसंबर के बीच में स्टार्ट हो जाएगा। और इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि छत्तीसगढ़ में bsc nursing का आपको ऑनलाइन काउंसलिंग जो है कैसे करना है, काउंसलिंग का फॉर्म आप कैसे भर सकते हैं और छत्तीसगढ़ में bsc nursing में आपके कितने नंबर होने चाहिए और कितने रैंक वालों का जो है सिलेक्शन होगा और छत्तीसगढ़ में bsc nursing में काउंसलिंग करने के लिए आपको कौन कौन से नियम, रूल एंड रेगुलेशन होते हैं उसको आपको फॉलो करना होगा और कितने गवर्नमेंट कॉलेज है और कितने प्राइवेट कॉलेज है और कितने जो है छत्तीसगढ़ में सीटें हैं, उन सब की जानकारी मैं इस वीडियो में आप सभी को दूंगा। और आप में से एक स्टूडेंट ने comment किया था कि आ, आप सिर्फ लाइक करते हैं, रिप्लाई नहीं करते, हमें लाइक नहीं हमें हेल्प चाहिए। तो मैं आप सभी लोगों का हेल्प करने की ही कोशिश करता हूँ, इसीलिए मैं आपके वीडियो बनाता हूँ। लेकिन आप लोग मेरी हेल्प नहीं करते, आप लोग वीडियो को जो है लाइक नहीं करते, वीडियो को शेयर नहीं करते, नहीं चैनल को सब्सक्राइब करते, नहीं बेल नोटिफिकेशन को ऑन करते हैं। चार से पाँच सौ या एक हज़ार स्टूडेंट जो इस वीडियो को देखते हैं, लेकिन उसमें से सिर्फ दस ही स्टूडेंट होते हैं जो वीडियो को लाइक करते हैं। तो प्लीज़ आपका दिल बड़ा होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, ताकि ऐसे मैं आप लोगों का सपोर्ट करता रहूं, क्योंकि आप लोग लाइक नहीं करते और आप लोग भी सपोर्ट नहीं करते तो नेक्स्ट बार ऐसा ही कि मैं आप लोगों के मदद ही ना कर पाऊँ। तो ऐसा नहीं है, मैं सभी स्टूडेंट का हेल्प करने की कोशिश करता हूँ। और आप में से जितने भी स्टूडेंट ने comment किया था उन सभी का कमेंट्स का मैं रिप्लाई करूँगा। तो आप लोगों से बस एक ही रिक्वेस्ट विनती है कि वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना, आप में से हर एक स्टूडेंट का comment का मैं रिप्लाई करूँगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि छत्तीसगढ़ में bsc nursing में आपको गवर्नमेंट कॉलेज के लिए मिनिमम जो जनरल कैटेगरी के हैं, जनरल कैटेगरी में कंपटीशन सबसे ज़्यादा रहता है। तो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट जिनका अगर 65 से 71 मार्क्स है उन लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। और वहीं बात करें ओबीसी कैटेगरी के, तो ओबीसी कैटेगरी में जो 60 से 65, 60 से पैंसठ के बीच में उन लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा, उन लोगों को कॉलेज मिल जाएगा। और एससी की बात करें तो आपका 60 से पैंसठ मार्क्स जिनका है उनको कॉलेज मिल जाएगा। वहीं बात करें एसटी कैटेगरी के, तो आपका 55 से 60 नंबर अगर किसी का है तो उन लोगों को जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का सबसे ज़्यादा चांस है। और आप लोगों को मान के चलिए कि आप लोगों को जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। और आप में से स्टूडेंट ने comment किया था चंचल साहू ने, इनका क्वेश्चन है सर मेरा ऑल ओवर रैंक 1003 और फीमेल कैटेगरी रैंक 317 है, मैं ओबीसी से हूँ, क्या गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, प्लीज़ रिप्लाई। तो जी हाँ चंचल, मैं आपको बता दूं कि आपको जो है कॉलेज मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है राधिया का, इनका क्वेश्चन है सर मेरा ऑल ओवर रैंक छः सौ सड़सठ है और कैटेगरी रैंक एक सौ छप्पन है, एसटी कैटेगरी से मेरा गवर्नमेंट कॉलेज हो जाएगा, प्लीज़ रिप्लाई। अगर होगा तो मैं किन कॉलेज में से, जो सात गवर्नमेंट कॉलेज है उसमें से कौन से कॉलेज सेलेक्ट करना है। तो मैं आपको बता दूं कि आपको जो है सात गवर्नमेंट कॉलेज हैं। सात गवर्नमेंट कॉलेज में आप जो है चार गवर्नमेंट कॉलेज को सेलेक्ट मत कीजिए और आगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वो सात गवर्नमेंट कॉलेज कौन-कौन से हैं। तो आप जो है सात गवर्नमेंट कॉलेज में तीन गवर्नमेंट कॉलेज कीजिए, फिर आप जो है प्राइवेट कॉलेज भी सिलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपको तीन गवर्नमेंट कॉलेज ही सेलेक्ट करना। अगर आप पूरा टॉप सेवन पूरा ही अगर सेलेक्ट करेंगे तो उसमें कंपटीशन ज़्यादा होगा और आपको कॉलेज मिलने में थोड़ी दिक्कत होगा। तो आप तीन गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है मधु का, सर जी मेरा ऑल ओवर रैंक सात हज़ार दो सौ चौरानवे है और कैटेगरी रैंक एस टी दो हज़ार छः सौ उन्नीस है, तो मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा कि नहीं, प्लीज़ रिप्लाई। तो मैं आपको बता दूं मधु, आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का बहुत ही कम चांस है। मैं सीधे सीधा आपको बता दूं कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाएगा, आप प्राइवेट कॉलेज के लिए ही काउंसलिंग करें। सविता का क्वेश्चन है, सर मैं एस टी हूँ, मेरा कैटेगरी रैंक बारह सौ सत्तावन है और ऑल ओवर रैंक तीन हज़ार सात सौ सत्तासी, क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है? तो आपको भी मैं बता दूं कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाएगा, आप जो है प्राइवेट कॉलेज के लिए ट्राई कर सकते हैं। अनुप्रिया का क्वेश्चन है, सर मैं सर मेरा भी बता दीजिए ना, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरे को कोई भी कॉलेज नहीं मिलेगा, पर आप एक बार बता दीजिए। ऑल ओवर रैंक इक्कीस हज़ार नौ सौ अंठानवे, कैटेगरी रैंक आठ हज़ार नौ सौ चौहत्तर, फीमेल कैटेगरी रैंक सात हज़ार नौ सौ दो। आप बता दोगे तो मेरे को कंफर्म हो जाएगा। तो मैं आपको सही में कंफर्म बता देता हूँ कि इतने ज़्यादा ऑल ओवर रैंक आपका है इक्कीस हज़ार नौ सौ अंठानवे, सच में आपको कोई भी कॉलेज नहीं मिलेगा। प्रकाश का क्वेश्चन है कि कैंडिडेट नेम इनका है कि Deepika Manikpuri, all over rank चार सौ उनचास, मेरिट रैंक चार सौ इकसठ, कैटेगरी रैंक एक सौ संतानवे, ओ बी सी से हूँ सर, प्लीज़ रिप्लाई, मेरे को गवर्नमेंट कॉलेज में हो जाएगा कि नहीं? तो मैं आपको बता दूं कि आपका जो है हो जाएगा। अनीता इक्का का क्वेश्चन है, सर जी एससी कैटेगरी बारह सौ तेरह, ऑल ओवर रैंक तीन सौ उनतीस, कैटेगरी रैंक, कोई चांस है कॉलेज मिलने का गवर्नमेंट का? तो आपका चांस है आपको कॉलेज मिलने का। स्वाति का क्वेश्चन है, सर जी मेरा ऑल ओवर रैंक बारह हज़ार उनहत्तर और कैटेगरी रैंक चार हज़ार दो सौ तिरालीस में ओबीसी से हूँ, तो मेरे को गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा? तो मैं आपको बता दूं कि आपको जो है नहीं मिलेगा, क्योंकि आपको ना गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का चांस और ना ही प्राइवेट कॉलेज मिलने का चांस है। निमेश चतुर्वेदी का क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक दो सौ बयासी है, कैटेगरी रैंक पचास है और मैं एससी कैटेगरी से हूँ, तो भाई निमेश आपको कॉलेज मिल जाएगा। यह भाई साहब का क्वेश्चन है, ये बहुत comment करते हैं कि रिप्लाई नहीं करते, तो मैं रिप्लाई करता हूँ यार, देखा करो वीडियो को पूरा लास्ट तक। मेरा ऑल ओवर रैंक ग्यारह सौ चौरासी है एंड कैटेगरी रैंक तीन सौ इक्कीस एस टी, क्या मुझे कॉलेज मिल सकता है गवर्नमेंट? तो जी भाई साहब आपको मिल जाएगा। माया पटेल का क्वेश्चन है, सर मैं सर मेरा bsc nursing में ऑल ओवर रैंक दो सौ सोलह है और ओबीसी रैंक अट्ठासी एंड फीमेल कैटेगरी रैंक चौहत्तर है, तो मेरे को गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा? तो जी मिल जाएगा।
अयान का क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक 260 एंड कैटेगरी रैंक 201 है, एससी, तो प्लीज़ रिप्लाई। तो हाँ भी आई, आपका भी कॉलेज मिलने का चांस है, आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, लेकिन साथ में प्राइवेट कॉलेज भी सिलेक्ट कीजिए। अभी राज का क्वेश्चन है, सर मेरा सर मेरा या पीसीबी में आया है, यू आर या जनरल कैटेगरी रैंक बारह हज़ार नौ सौ चौहत्तर ओ बी सी आया है, सर मैं बी सी टू से क्या करूं प्लीज़। इनके क्वेश्चन थोड़ा अलग है, पी सी बी यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी होता है और इनका इतना ज़्यादा रैंक है तो आपको जो है नहीं मिल पाएगा यार बारह हज़ार नौ सौ चौहत्तर में। हिमानी राणा का क्वेश्चन है, ऑल ओवर रैंक अट्ठारह सौ नवासी, कैटेगरी रैंक पाँच सौ सैंतालीस, S T female category rank पंद्रह सौ पंचानवे, फीमेल कैटेगरी रैंक चार सौ इक्यानवे, तो क्या गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा? तो जी मिल जाएगा। नेहा सिंह का क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक अठारह सौ छियालीस है और एस टी कैटेगरी पाँच सौ सत पाँच सौ सत्ताईस, सर गवर्नमेंट कॉलेज तो जी मिलने का चांस है, गवर्नमेंट या प्राइवेट। चंदा का क्वेश्चन, सर मेरा ऑल ओवर रैंक एक हज़ार तीन, कैटेगरी रैंक चार सौ सोलह है, ओबीसी से, सर गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है? तो जी मिल सकता है कॉलेज। इनका क्वेश्चन है, सर ऑल ओवर रैंक आठ हज़ार आठ सौ अड़तीस, कैटेगरी रैंक तीन हज़ार एक सौ सत्रह, फीमेल कैटेगरी रैंक सात हज़ार सात सौ इकतीस, कैटेगरी ओबीसी, क्या काउंसलिंग आपको प्राइवेट, हाँ आप जो है प्राइवेट कॉलेज के लिए ही काउंसलिंग कीजिए, आपको गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाएगा। इनका क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक छः सौ एंड कैटेगरी रैंक एक सौ अड़तालीस, क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है? तो जी मिल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आकृति का है, नमस्ते सर। तो जी नमस्ते, मेरा ऑल ओवर रैंक तीन हज़ार एक सौ बावन, कैटेगरी रैंक पाँच सौ इक्यावन, एस सी, प्लीज़ बताइए गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा? तो जी आप ट्राई कीजिए, आपको मिल जाएगा। इनका क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक उन्नीस सौ साठ, कैटेगरी रैंक सात सौ इकसठ, O B C government college मिल जाएगा? तो जी मिल जाएगा। प्रीति का क्वेश्चन है, मैं क्या महाराष्ट्र से हूँ और छत्तीसगढ़ में एडमिशन करना है तो क्या सीजी में नीट कंपलसरी है क्या? तो जी नीट के थ्रू भी होता है आपका, लेकिन आपका जो है हम अपना छत्तीसगढ़ में एडमिशन के लिए आपको जो है छत्तीसगढ़ का निवास निवासी प्रमाण पत्र होना चाहिए। मुकेश कुर्रे का क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक तीन हज़ार नौ सौ चौहत्तर है और कैटेगरी रैंक छः सौ सैंतीस है, एस सी, मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा? तो जी भाई। प्रिया का क्वेश्चन है, सर मेरा रैंक तीन सौ छः है और जनरल है, तो क्या कॉलेज मिल जाएगा? कौन सा कौन से राउंड तक? तो आपका लगभग सेकंड या थर्ड राउंड तक होगा, उसके बाद आपका स्पॉट राउंड का काउंसलिंग होगा जिसमें आपका ट्वेल्थ के बेस पर होता है। तो प्रिया आप जो है मिल जाएगा आपको, लेकिन आप जो है बयासी नर्सिंग कॉलेज हैं तो ऐसे परेशान मत हो कि मेरे को कॉलेज नहीं मिल पाएगी, तो आपको जो है कॉलेज मिल जाएगा। तो आप प्राइवेट कॉलेज में भी अप्लाई कर सकते हो और गवर्नमेंट दोनों कॉलेज सेलेक्ट करना, तो ज़्यादा आप जो है प्राइवेट कॉलेज ही सेलेक्ट करना। और आपका ही क्वेश्चन था कि आप बस हम लोग comment करते हैं तो उसका आप लाइक बस कर देते हैं, रिप्लाई नहीं करते। तो मैं सभी का रिप्लाई करता हूं, लेकिन आप लोग वीडियो को ही नहीं देखते, जिससे आप लोगों को पता नहीं होता कि हमारे comment का भी रिप्लाई देते हैं। तो ऐसी बात नहीं है, आप नेक्स्ट बार भी comment कीजिए, मैं हर बार रिप्लाई करूँगा। नेहा साहू का क्वेश्चन है, सर ऑल ओवर रैंक 1450 और कैटेगरी रैंक 4914 है, ओबीसी गवर्नमेंट कॉलेज। तो जी गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलेगा, प्राइवेट कॉलेज मिलेगा। इनका क्वेश्चन है ऑल ओवर रैंक 2999, कैटेगरी रैंक 1100 है, तो क्या क्या कॉलेज मिलेगा? हाँ मिल जाएगा। सुशीला का क्वेश्चन है, सर मेरा टोटल मार्क्स थर्टी है, ऑल ओवर रैंक चार हज़ार तीन सौ तेईस, कैटेगरी रैंक चौदह सौ अड़तालीस, फीमेल कैटेगरी रैंक तीन हज़ार सात सौ इकतीस, फीमेल कैटेगरी रैंक। तो आपको जो गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलेगा, प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा। इनका क्वेश्चन है, सर ऑल ओवर रैंक आठ हज़ार छः सौ बहत्तर, कैटेगरी रैंक तीन तेरह सौ अस्सी, फीमेल कैटेगरी रैंक ग्यारह सौ पचपन, फीमेल तो एस सी कैटेगरी, तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाएगा। आप सिर्फ आप प्राइवेट कॉलेज के लिए काउंसलिंग कीजिए, वो भी आपका मिलने का चांस कम है। इनका क्वेश्चन है, सर जी मेरा ऑल ओवर रैंक नौ हज़ार छः सौ तैंतीस है और फीमेल कैटेगरी रैंक बत्तीस सौ तीन है, तो मेरे को कौन सा कॉलेज में हो पाएगा कि नहीं, तो नहीं हो पाएगा। आदित्य आदित्य का क्वेश्चन है, मेरा रैंक ऑल ओवर जो है इनका ऑल ओवर रैंक छः सौ निन्यानवे और कैटेगरी रैंक छः सौ इक्यासी, क्या गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा? तो मिल जाएगा। नंद कुमार का क्वेश्चन है, मेरा ऑल ओवर रैंक चार सौ बाईस है, मैं एस टी कैटेगरी और रैंक जो है पचासी, तो ठीक है आपको मिल जाएगा। कुमकुम देवांगन का क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक नौ सौ साठ है, फीमेल कैटेगरी रैंक इनका सात सौ पंचानवे है, क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा? प्लीज़ बताइए। तो जी मिल जाएगा, लेकिन आप जो है गवर्नमेंट कॉलेज के ऊपर ही पूरा का पूरा डिपेंड नहीं हो सकते, आप प्राइवेट कॉलेज भी ट्राई कीजिएगा। इनका क्वेश्चन है, सर हम ऐसी कौन सी गलती करते हैं जो हमारे comment का आप रिप्लाई नहीं करते? तो भाई मैंने आपके comment का रिप्लाई किया, ऐसी बात नहीं है, मैं हर स्टूडेंट का जो है comment करते हैं उनका सभी का comment का रिप्लाई करता हूँ, क्योंकि आप लोग मेरे सब्सक्राइबर हो, यानी आप मेरे फैमिली ही हो, तो मैं सभी का कमेंट्स का रिप्लाई करता हूँ यार, ऐसी बात नहीं है। योगेश्वरी वर्मा का क्वेश्चन है, सर मेरा नेम योगेश्वरी वर्मा है, ठीक है, मेरा ऑल ओवर रैंक पच्चीस सौ नवासी कैटेगरी रैंक नौ सौ अंठावन है, सिर्फ आ, आप सिर्फ कॉलेज मिल जाएगा बोले हो, गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या नहीं बताइए सर प्लीज़। तो ऐसा है कि ना कंपटीशन बहुत ज़्यादा रहता है, मैं आपको बोल देता हूँ कि आपको कॉलेज मिलेगा तो मैं तो कंफर्म पूरा नहीं बता सकता ना, एक मान के चलते हैं कि आपको कॉलेज मिल जाएगा या नहीं, क्योंकि कट ऑफ सबसे ज़्यादा जो है जिनका आया है वो लगभग बहत्तर नंबर के करीबन मार्क्स जो है आया है। अब उसी हिसाब से होता है ना, क्योंकि हर स्टूडेंट का जैसे कि आपका इतना रैंक है, किसी और स्टूडेंट का इतना ही होगा, थोड़ा आपसे कम ज़्यादा होगा, तो बहुत से स्टूडेंट का ऐसे रहता है। तो एक ही डायरेक्ट नहीं बता सकते ना कि गवर्नमेंट कॉलेज ही मिल जाएगा, क्योंकि साथ ही गवर्नमेंट कॉलेज है ना, बयासी नर्सिंग कॉलेज में पचहत्तर तो प्राइवेट कॉलेज है, तो एग्जैक्ट नहीं बता सकते कि गवर्नमेंट कॉलेज ही मिल जाएगा या आप सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज के ऊपर डिपेंड रही है। तो कॉलेज मिल जाएगा बोलते हैं, मतलब ये है कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज भी और आपको प्राइवेट कॉलेज भी दोनों ट्राई करना है। हिमानी राणा का क्वेश्चन, मैंने आपका comment का रिप्लाई कर दिया है पहले भी। लक्ष्मी देवांगा का क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक 109 है और कैटेगरी रैंक 40 है और मैं ओबीसी से हूँ, मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है? तो जी मिल सकता है। कमलेश्वरी सर, सर मेरा ऑल ओवर रैंक बाईस हज़ार नौ सौ बयालीस और कैटेगरी रैंक सात हज़ार सात सौ संतावन, ओबीसी से हूँ, तो जी नहीं मिल पाएगा आपको। इनका क्वेश्चन है सत्ताईस सौ चार है और ऑल ओवर रैंक, तो जी आप जो है प्राइवेट कॉलेज के लिए ट्राई कर सकते हैं। नंदनी का क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक पाँच हज़ार एक सौ छियासी, कैटेगरी रैंक आठ सौ छब्बीस, फीमेल कैटेगरी रैंक छः सौ इक्यासी, एस सी हूँ, क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा? तो आप गवर्नमेंट कॉलेज आपको नहीं मिल पाएगा, प्राइवेट कॉलेज ही ट्राई कर सकते हैं। अक्षय कुमार का क्वेश्चन है, सर हम पूरा वीडियो देखते हैं और आप मैं मेरा नहीं बता रहे हो, मेरा ऑल ओवर रैंक सत्यासी है, प्लीज़ बताओ सर। तो भाई अक्षय, मैं आपको बता दूं कि पिछले वीडियो में भी मैंने आपके comment का रिप्लाई किया था, लेकिन आप ही हैं जो वीडियो को पूरा लास्ट तक नहीं देखते, तो आपका जो है हो जाएगा यार, आपका जो है सत्ताईस सौ ऑल ओवर रैंक है, आपको कॉलेज मिल जाएगा। इनका क्वेश्चन है, sir OBC female category rank सैंतालीस, रायपुर गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है? तो जी मिल सकता है, ट्राई कीजिए। सुरुचि का क्वेश्चन है, सर मैं कौन सा कॉलेज सेलेक्ट करूँ, ऑल ओवर रैंक छः सौ अंठानवे, कैटेगरी रैंक दो सौ तिरानवे, फीमेल कैटेगरी रैंक दो सौ उनचालीस। तो आप जो है चंदूलाल चंद्राकर हैं मेमोरियल हॉस्पिटल और आप अपोलो बिलासपुर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दो तीन कॉलेज मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा जिस कॉलेज को आप सेलेक्ट कर सकते हैं और आपको कॉलेज मिल जाएगा। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं, अगर किसी को दिक्कत हो तो इंस्टाग्राम पर आप मुझे फॉलो भी कर लीजिए। इनका क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक अठारह सौ चौवालीस और कैटेगरी रैंक पाँच सौ छब्बीस है, एस टी, क्या गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा? तो जी मिल जाएगा। गौतम का क्वेश्चन है, सर मेरा ऑल ओवर रैंक तीन सौ पैंतालीस, तो जी आपको भी मिल जाएगा यार कॉलेज। दिव्या साहू का क्वेश्चन, सर मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा कि नहीं, ऑल ओवर रैंक आठ सौ पचासी, फीमेल कैटेगरी रैंक तीन सौ, तो मिल जाएगा दिव्या। श्रद्धा का क्वेश्चन, ऑल ओवर रैंक पाँच सौ पचासी, कैटेगरी रैंक, तो आपको भी कॉलेज मिल जाएगा श्रद्धा।
इनका क्वेश्चन ठीक है, आपको भी प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा। और वहीं बात करें कि कटअप जो है आपका इतना इतना होना चाहिए। जो जनरल कैटेगरी वाले हैं उनका ऑल ओवर रैंक 950 और कैटेगरी रैंक 945 के बीच में होना चाहिए। ओबीसी का 1400 और 15 से 605 के बीच में, अगर आपका एससी का चौंतीस सौ से चौंतीस सौ साठ से 355 और एसटी का 6096 से अगर आपका 160 है ऑल ओवर रैंक और कैटेगरी रैंक तो आपको कॉलेज मिल जाएगा। बात करें कि छत्तीसगढ़ में कितने गवर्नमेंट कॉलेज हैं तो छत्तीसगढ़ में कुल जो है बयासी नर्सिंग कॉलेज हैं। और वहीं अब बात करें कि कितनी सीटें हैं तो बारह हज़ार दो सौ दो सीटें हैं छत्तीसगढ़ में, जिसमें बयासी नर्सिंग कॉलेज में सात गवर्नमेंट कॉलेज हैं और पचहत्तर जो है प्राइवेट कॉलेज हैं। और गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों में ही आपको scholarship देखने को मिलेगा। और मैं आपको बताता हूँ कि सात गवर्नमेंट कॉलेज हैं तो सात गवर्नमेंट कॉलेज कौन कौन से हैं। फर्स्ट है medical college campus near Red Cross blood bank Raipur में है। सेकंड कॉलेज की बात करें तो आपका गोंडापारा सदर बाज़ार बिलासपुर है। थर्ड है Maharani hospital campus Jing road Ambikapur, फिर Beladula road near BSNL office Raigarh में है। फिर है district hospital IPPP training centre Rajnandgaon seven है, पटेल कॉम्प्लेक्स फर्स्ट फ्लोर में दुर्ग में है। तो गवर्नमेंट कॉलेज की फ़ीस की भी बात करें तो दोनों सेमेस्टर मिलाकर आपका पैंतीस हज़ार, तीस से पैंतीस हज़ार लगता है। और वहीं प्राइवेट कॉलेज, अगर आपका प्राइवेट कॉलेज में नर्सिंग में सिलेक्शन होता है तो आपको जो है सत्तर से नब्बे हज़ार के करीब लगता है। लगभग इतना मान के चलिए कि आपको इतना पैसा जो है लगेगा, हॉस्टल का अलग रहता है। और आगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि bsc nursing के कॉलेज छत्तीसगढ़ में जो है वो कहाँ कहाँ और कितने कॉलेज हैं और आपको काउंसलिंग कैसे करना है और काउंसलिंग के नियम क्या हैं। छत्तीसगढ़ में bsc nursing counselling के नियम की बात करें तो शासकीय नर्सिंग महाविद्यालय में प्रवेश लेना अनिवार्य होगा, किंतु निजी नर्सिंग महाविद्यालय में प्रवेश लेना अनिवार्य नहीं होगा। कहने का मतलब ये है कि आपने जब bsc nursing का काउंसलिंग अगर आपने किया और आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा तो आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज में जो कॉलेज आपको मिलेगा उस कॉलेज में आपको एडमिशन लेना अनिवार्य है। अगर आप एडमिशन नहीं लेते तो आप जो है काउंसलिंग के रेस से बाहर हो सकते हैं, बाहर हो जाएंगे सीधा। और आप लोग सोचेंगे कि मैं नेक्स्ट राउंड का काउंसलिंग होगा और उसमें मैं काउंसलिंग करूँगा, तो ऐसा नहीं है। आप अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा और आप जो है कॉलेज में एडमिशन नहीं लेते तो आप सीधा काउंसलिंग के रेस से ही बाहर हो जाएंगे। और जिनको अगर प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा वो स्टूडेंट भले ही सेकेंड राउंड के काउंसलिंग का वेट कर सकते हैं और वो अपना कॉलेज चेंजेस करा सकते हैं, लेकिन एक बार आपको गवर्नमेंट मिल जाएगा फिर आप जो है आपको एडमिशन लेना अनिवार्य है।
और साथ ही काउंसलिंग या आवंटन के आवंटन प्रक्रिया के किसी भी चरण में समान विषय में समान संस्था के सीट अभ्यर्थी को एक बार आवंटन होने के पश्चात आपको दोबारा नहीं, यानी कहने का मतलब यह है कि अगर आपको एक बार जो है गवर्नमेंट कॉलेज या प्राइवेट कॉलेज आपको मिल जाएगा, उसके बाद आपको दोबारा वही कॉलेज मिल जाएगा, इसकी भी गारंटी आपको नहीं है। आपको दोबारा वही कॉलेज नहीं मिलेगा, आपको नेक्स्ट बार अलग कॉलेज मिलेगा। वही बात करें छत्तीसगढ़ में bsc nursing के कॉलेज की लिस्ट के बारे में, तो ये सब जो मैं आपको बता रहा हूँ ये सभी कॉलेज छत्तीसगढ़ में bsc nursing जहाँ आप लोग काउंसलिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फर्स्ट पर है ग्रेसियस कॉलेज ऑफ नर्सिंग, ये अभनपुर रायपुर में है, इनमें साठ सीट हैं। सेकंड है सृष्टि कॉलेज ऑफ नर्सिंग, इसका चालीस सीट है। और college of nursing Christian hospital Dhamtari में, इस कॉलेज में जो है साठ सीटें हैं। फिर है PG college of nursing Bhilai, इसमें सौ सीट हैं नर्सिंग का। फिर है CM nursing institute Chandulal Chandrakar memorial hospital Bhilai में साठ सीट है। फिर श्रेयस कॉलेज ऑफ नर्सिंग में चालीस सीट है और Shri Shankaracharya college of nursing में साठ सीट है। Mother Teresa college of nursing Rawatpura सरकार इंस्टीट्यूट कुम्हारी दुर्ग में साठ सीटें हैं। एमजे कॉलेज ऑफ नर्सिंग में पचास सीटें हैं और रस्तोगी कॉलेज ऑफ नर्सिंग में जो है साठ सीट हैं। Central India college of nursing में पचास सीट, श्री श्री चंद्र नर्सिंग इंस्टीट्यूट में जो है साठ सीट हैं। अपोलो कॉलेज ऑफ नर्सिंग में साठ सीट हैं। Doctor Rajendra Prasad college of nursing में जो है चालीस सीट हैं और बोधनी देवी नर्सिंग इंस्टीट्यूट में जो है चालीस सीट हैं। अधेश्वर नर्सिंग इंस्टीट्यूट में पचास सीट हैं। आदर्श नर्सिंग इंस्टीट्यूट में भी पचास सीट हैं। Holy Cross college of nursing में पचास सीट हैं। ओरिएंटल कॉलेज ऑफ नर्सिंग में चालीस सीट हैं। College of nursing Apollo hospital Bilaspur में जो है साठ सीट हैं। Maharana Pratap college of nursing में जो है चालीस सीट हैं। सूर्या कॉलेज ऑफ नर्सिंग में तीस सीट हैं। Shankaracharya Swami Swarupanand college of nursing में जो है चालीस सीट है। Modern medical modern medical institute of nursing में जो है चालीस सीट है। और आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको जो है काउंसलिंग जो है कैसे करना है। छत्तीसगढ़ में bsc nursing का काउंसलिंग करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद उसे डेस्कटॉप मोड पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपको W W dot C G D M E dot C O V dot in लिख कर आपको सर्च कर देना है। सबसे पहले जो लिंक रहेगा C G D M E nursing का, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने पर आप C G D M E nursing counselling के साइट पर आ जाएंगे। आपके सामने तीन ऑप्शंस दिखाई देंगे। आपको नर्सिंग 2000 ऑनलाइन 2021 online registration portal, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने लिखा रहेगा ऑनलाइन नर्सिंग काउंसलिंग 2021। फिर आपके सामने दो ऑप्शंस आएंगे, कॉलेज और स्टूडेंट। तो आपको स्टूडेंट वाले ऑप्शन पर जो है क्लिक कर लेना है। जैसे आप स्टूडेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने चार ऑप्शन आएंगे, registration BSc nursing, registration MSc nursing, registration post basic BSc nursing, फिर एडिट रजिस्ट्रेशन। तो आपको जो है रजिस्ट्रेशन bsc nursing इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। फिर काउंसलिंग वाला साइट ओपन हो जाएगा और काउंसलिंग वाला साइट ओपन हो जाएगा। आपके बाद ये सभी ऑप्शन दिखाई देंगे, course name, student name, father name, mother name, DOB, date of birth, CG domicile, निवास, CG caste, gender, mobile number, email ID, ये सभी चीज़ें आपको अच्छे से फॉर्म फिल कर लेना है। फिर आपको सबमिट पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद भी ये सभी ऑप्शंस आएंगे, course name, student name, father name, mother name, DOB, date of birth, निवास और जाति, सीजी कास्ट यानी कि, और उसके बाद twelfth pass in physics, chemistry, biology and English. तो आपने बारहवीं में ये सभी सब्जेक्ट से पढ़ाई किया तो आपको यस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना और बारहवीं की अंक सूची में प्राप्त अंकों का आपको विवरण भरना, आपका पूर्णांक कितना था, मार्क्स कितना था और परसेंटेज आपका कितना था। फिर आपको अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालकर सबमिट पर आपको क्लिक कर लेना है। फिर आपको रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा। आपको फिर से स्टूडेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। कॉलेज और स्टूडेंट दो ऑप्शन आएंगे, वहाँ पर फिर से आपको स्टूडेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर आपको अपना मोबाइल नंबर, पासवर्ड और कैप्चा कोड डालकर साइन इन पर क्लिक कर लेना है। फिर आपको अपना पूरा डिटेल्स भर लेना है। जैसे आप अपना पूरा डिटेल्स फिल करते हैं, पर्सनल डिटेल्स और एड्रेस, एकेडमिक डिटेल्स, सभी डिटेल्स आप फिल करते हैं। फिर आप जो है जिस कॉलेज में आपको आपका मार्क्स और आपका रैंक बहुत अच्छा है तो आप अपने हिसाब से आप जो है कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर आपका काउंसलिंग जो है पूरा और आप पेमेंट करते हैं, फिर आपका काउंसलिंग का पूरा प्रोसेस जो है हो जाएगा। तो इस तरह से आप जो है छत्तीसगढ़ में bsc nursing का काउंसलिंग जो है कर सकते हैं। आई होप जितने भी जानकारी मैंने आपको दी है वो सभी जानकारी आपको पसंद आए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर देना ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आप सभी को मिल सके। और अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you.